Hey welcome back to my channel. So चलो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने ये देखा था कि हमारी जो शिनवा है वो यानगुई से मिलने आया था और जैसे ही वो उसके रूम के बाहर आके खड़ा होता है उसे ज़ोर से अंदर से आवाज़ आती हुई सुनाई देती है, जहाँ पर वो कहता है लियान ने एक बार डिसाइड कर लिया ना कि हरम की सारी वुमेन्स को डिसमिस किया जाता है और मैं एक भी नए लोगों का वेलकम नहीं करने वाला हरम में। एंड तभी कहता है कि अगर किसी को ऑब्जेक्शन हो और वो अपना सर कटवाने के लिए तैयार है तो फिर वो सामने आ जाए। एंड ये बात सुनते ही हमारी जो ये शिनवा रहती है सोचने लगती है डिसमिस हरम के सारे लोगों को, इसका मतलब इसका मतलब मैं भी ये पैलेस छोड़कर जा सकता हूँ। और अब हमें आगे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लियान कहता है, आई मीन यान गुई कहता है कि सारे हरम को लोगों को डिसमिस किया जाता है। एंड जो फिर यूनक रहता है कहता है कि नैनी क्या आप नैनंग क्या आपने सुन लिया हिज मजेस्टी वो। एंड फिर उसके बाद हमारे जो शिनवा रहता है वो कहता है कि हाँ मैंने बहुत क्लियरली सुन लिया। एंड वो वहाँ से जाने लगता है। एंड फिर उसके बाद जो यूनक रहता है वो सोचने लगता है कि हिज मजेस्टी ने पूरे हरम को हरम को डिसमिस कर दिया सिर्फ नैनंग के लिए। बट ये किस तरीके का ऑनर हुआ? बट ऐसा लग रहा है नैनंग को बिल्कुल भी खुशी नहीं हुई। यार उसे एक्सप्लेन तो करो कि उसको डिसमिस नहीं किया, सिर्फ उसको तो रखा है और बाकी लोगों को डिसमिस कर दिया। एक्सप्लेन ही नहीं किया तो हमारी शिनवा अब क्या ही करेगी। शिनवा जैसे ही बाहर आती है हमारे यानगोई के स्टडी रूम से, वहाँ पर बहुत सारी कॉन्क्यूबाइन रहती हैं जो कि उसके हरम की ही रहती हैं। एंड गाइज मैं बता दूँ वो आज तक किसी वुमेन के क्लोज नहीं गया है। एंड शिनवा ही पहला ऐसा पर्सन था जिसके क्लोज यानगुई गया था, जो कि उसके <laughs> जो भी ऑफिसर थे उन्हें एक वारिस चाहिए था एंड उन्होंने कुछ मेडिसिन में ला दी थी एंड इसी के चलते वो उसे क्लोज किया था। एनीवे रीज़न कुछ भी हो, जैसे ही वो वहाँ से बाहर आता है सभी लोग की बातें सुनता है जहाँ पर कहते हैं कॉन्क्यूबाइन शी की हेल्थ अच्छी नहीं है एंड हिज मजेस्टी को अपने विरासत पे ध्यान देना चाहिए। कुछ कॉन्क्यूबाइन अपने आपस में बात कर रही होती है, एक कहती है तुमने सुना नेशनल टीचर ने ये कहा है कि यहाँ तक सभी लोग यही कह रहे हैं कि कॉन्क्यूबाइन शी है, उनको फ्यूचर में चाइल्ड होना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। जब से हिज मजेस्टी को ये बात पता चली है वो कॉन्क्यूबाइन शी के मिंगयाओ पैलेस में दोबारा गए ही नहीं है। एंड अब उन्हें कौन समझाए, हमारी शिनवा तो एक मैन है, प्रेग्नेंट तो वो हो ही नहीं सकता। एंड फिर उसके बाद आगे चलकर और सुनाई देता है जहाँ पर कुछ और लोग बातें कर रहे थे, कहते हैं कि सभी लोग ये कह रहे हैं कॉन्क्यूबाइन शी ने फाइनली जो फेवर था उन्होंने खो बैठा।
कौन सोच सकता था ऐसा कभी होगा? एंड फिर जो वहाँ की जो सर्वेंट थी वो कहती हैं, अब इम्पीरियल ऑर्डर आ चुका है कि सारे हरम को डिसमिस किया जाता है। और वैसे भी ये सारी चीज़ें आने के बाद भी कौन जानता है कि हिज मजेस्टी के असली थॉट्स क्या हैं। एंड ये बात सुनते ही हमारे जो शिनवा होता है सोचने लगता है कि सच में यान गोई के थॉट्स को कौन समझ सकता है, कोई भी नहीं। और एनीवे anyway, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं घर जाऊंगा और उसे जो भी करने की कोशिश हो वो कर सकता है। अगर वो कोशिश कर रहा है हरम को क्लीन करने की या फिर रॉलिंग की पार्टी में जाने का या फिर उसे ख़त्म करने का, अब मेरे से कोई भी लेना देना नहीं है। मैं अपनी सारी चीज़ें उठाऊंगा और पैक करके चला जाऊंगा। एंड जितनी भी सारी कॉन्क्यूबाइंस थी अपनी सारे सामान उठा रही थी और वहाँ से जा रही थी। जैसे वो देखता है और कहता है व्हाट, एंड वो परेशान हो जाता है और कहता है ये तो, एंड तभी वो सोचने लगता है ये तो, क्योंकि उसे बहुत सारे लोग सामान उठाए हुए दिख रहे थे और सोचने लगता है कहीं ये कॉन्क्यूबाइन या सभी कॉन्क्यूबाइंस को एक साथ इकट्ठा तो नहीं कर रही हैं और इन सारी चीज़ों को मना कर रही हैं, इन सारी चीज़ों को खिलाफ खड़ा होने की सोच रही हैं। नहीं नहीं नहीं, अगर ये सारी चीज़ें करने में सक्सेसफुल हो गए तो मैं यहाँ से दोबारा नहीं जा पाऊँगा, मुझे कभी मौका नहीं मिलेगा। अब हमें कुछ वुमेंस दिखाई जाती हैं जो कहती हैं कि मिस ये चीज़ ये इतने का है, वो चीज़ इतने का है, आई मीन फिफ्टी टेल्स का है, सिल्वर का है, एंड ये सारी चीज़ें वो लोग सेल कर रहे थे, ये सारी चीज़ें। एंड एक हमें लेडी दिखाई जाती है जो कि बहुत अच्छे अच्छे हैंकरचीफ्स एंड बहुत सारे क्लोथ्स को बेच रही थी एंड कहती है ये फेमस है, इसमें डिज़ाइन किए हुए वाले हैं, ये इस इंडस्ट्री से है, वो वहाँ से है। फिर एक और लेडी आती है जो कि बहुत सारे और चीज़ें बेच रही थी, आई I mean mean, वो सारी चीज़ें को सेल कर रही थी। एंड फिर वो कहती है कि अब ये सारी चीज़ें यहाँ से जाने के बाद हम ये सारी चीज़ें लेकर तो जा नहीं सकते, तो हम लोग अपनी चीज़ें कर रहे हैं, ये सब सेल कर रहे हैं ताकि हम लोग यहाँ से पीसफुली जा सके इस पैलेस से। एंड फिर ये सारी चीज़ें देखकर हमारी कॉन्क्यूबाइन सोचने लगती है एक मिनट, ये सारी कॉन्क्यूबाइंस कर क्या रही हैं। एंड उसके बाद जो कॉन्क्यूबाइन ज्ञान रहती वहाँ पर वो कहती है कि वेल देखो ये सारी चीज़ें पास होने वाली हैं बहुत जल्दी, तो अब यहाँ पर हम लोग तो यहाँ से पैलेस से जा रहे हैं ना, तो हमारा फ्यूचर ही हमारी सब चीज़ें डिपेंड करता है हमारे फ्यूचर पे। तो हम लोग सोच रहे थे कि ये क्यों ना सेल कर दे। एंड ये बात सुनते ही हमारा हमारी जो शिनवा रहती है वो कहती है कि गुफे नैनिंग। एंड तभी जो गुफाई होती कहती है कि ओ मुझे गुफाई मत कहो, मैं ये बात सुनते सुनते एकदम पागल सी हो गई हूँ, मुझे ये वो कहो। एंड ये बात सुनते ही हमारी जो शिनवा रहती कहती है ये ठीक नहीं होगा ना। एंड ये बात सुनते ही यानगुई कहती है कि अब वैसे भी क्या मैटर करता है, अप्रोप्रिएट रहे ना रहे, एंड इतना भी तुम्हें पोलाइट होने की ज़रूरत नहीं है। एंड उसको अपने क्लोज कर लेती है और कहती है कम ऑन, चलो मैं तुम्हें कुछ चीज़ें दिखाती हूँ। एंड जो भी कॉन्क्यूबाइन थी वो चीज़ें सेल कर रही थी वो उसे सारी चीज़ें दिखाने लगती है एंड उसके बारे में बताने लगती है।
कॉन्क्यूबाइन जो यान होती है वो अब एक दूसरे कॉन्क्यूबाइन के पास लेकर आती है और कहती है ये शिनैंग है, ये इसकी एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, ये मिक्स फिर जो फ्रेगरेंस होता है ना उसमें इसकी एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड इसको थोड़ी बहुत मेडिसिन की भी नॉलेज है एंड डेफिनेटली ये अपना एक खुद का फ्यूचर में शॉप खोल सकती है, इसको मौका मिलेगा। एंड ये जो बैम्बू फ्रेगरेंस है ना ये तुम्हारे लिए है। एंड तभी वो कहती है शैंग मुझे ये चाहिए। एंड जो शैंग रहती है वो कहती है आपको जो चाहिए आप वो ले सकती हैं, अगर मैं यहाँ इस पैलेस से मुझे जाना है ना तो ये सारी चीज़ें मैं छोड़कर जाऊँगी और आप सबको ये चीज़ें बाई करनी पड़ेंगी। ये बात सुनते हैं हमारी जो शीना रहती वो कहती क्यों ये लोग रुकना नहीं चाहते यहाँ पर, इनकी तो इतनी अच्छी लाइफ है यहाँ पर, फिर वो लोग यहाँ से छोड़कर क्यों जाना चाहते हैं। जो कॉन्क्यूबाइन यान होती है कहती है सो what, इस वर्ल्ड में और इस पूरी दुनिया में सभी लोग यही सोचते हैं ना कि एक वुमेन की लाइफ तो उसकी मैरिज और उसके हस्बैंड से ही होती है ना, क्योंकि एक वुमेन सिर्फ अपने मैरिज और हस्बैंड पे ही डिपेंड हो सकती है और किसी पे नहीं। इवन अगर वो एक कॉन्क्यूबाइन है उसको एक कोल्ड तरीके से ट्रीट किया जाता है, उसको कोल्डली ट्रीट किया जाता है लाइफ टाइम तक। हम्म, कोई फ़ायदा नहीं कि अगर वो पैलेस में है या फिर किसी नॉर्मल घर में है, जैसे कि आज हो रहा है उन्हें पैलेस से निकाला जा रहा है, है ना। तो लाइफ का कोई भरोसा नहीं, अप अप एंड डाउन्स आते रहते हैं, एक मैन की लाइफ हो या फिर वुमेन की लाइफ हो, अप एंड डाउन सबकी लाइफ में आते हैं। एंड आज के लाइफ में डिफ़िकल्ट है जीना, सो हाँ कह सकते हैं ऐसा। ये सारी चीज़ें सुनने के बाद हमारा शिनवा सोचने लगता है कि तो मेरी मॉम भी एग्जैक्टली उस टाइम ये सारी चीज़ें सोच रही थी। इन्फॉर्मेशन बताई जाती है जहाँ पर ये कहा जाता है कि प्रिंस ने उस चीज़ में पार्टिसिपेट किया था जहाँ पर किंग शॉन के खिलाफ लड़ाई लड़ी जा रही थी और प्रिंस शी को इसके लिए हंड्रेड टाइम तक पनिश किया गया, उन्हें सौ कोड़े मारे गए, इवन उसकी फैमिली को एक स्लेव की तरीके से ट्रीट किया गया एंड हमें प्रिंस शी भी दिखाया जाता है जिसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। एंड हमारा जो शिनवा था या फिर कौन पर्सन था हमें तो नहीं पता, कोई पर्सन था वो कहता है शिनहार क्विंग आर तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, जो मेरी मदर है ना वो हमें ऐसे नहीं छोड़कर जाने देगी, तुम लोगों के साथ ये एक्सीडेंट नहीं होने देगी, ये ये चीज़ कभी नहीं होगा, टेंशन मत लो। एंड मे बी ये शिनवा था, कुछ यंगर वर्जन है तो मुझे ठीक से समझ में नहीं आया। तो ये मे बी हमारी शिनवा थी वो कहती कि हमारी जो फैमिली, हमारी सिर्फ चार लोगों की फैमिली है, हम लोग अच्छे तरीके से जिएंगे, जिसमें से मैं बता देती हूँ कि हमारा जो शिनवा था उसकी ब्रदर भी थे एंड उसके बाद उसकी मॉम थी वो था, तो चार लोगों की फैमिली थी। एंड तभी हमारा जो यानगुई होता है वो कहता है तो शिनवा का सरनेम शी है, तो वो भी एक रॉयल फैमिली का मेंबर है चिनगाओ की। एंड तभी एक जो बंदा रहता है कहता हम्म। एंड फिर जो सर्वेंट रहता है जो पता लगाने गया था उसके बारे में, वो कहता है ये पोर्ट्रेट है प्रिंस की फैमिली का, प्रिंस की जो कॉन्क्यूबाइन है वो प्रिंस को लेकर आई थी जो कि काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर सह रहा था एंड उसके टू सन थे वो उसके साथ आई थी। एंड तभी हमारा जो शिनवा था उसका कुछ याद आता है जब शिनवा ने कहा था मेरी फैमिली बहुत पहले ही मर चुकी है। एंड जो यानगुई होता है कहता है कि अगर ये प्रिंसेस नहीं है तो, एंड तभी कहता है कि वेल, ये, एंड तभी उसका जो सर्वेंट रहता है जिसने ये सारी चीज़ें पता लगाई वो कहता है कि ये प्रिंस की तरीके से तो नहीं दिखता बट हाँ इसकी मदर की ब्यूटी बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, इसको इसकी मदर की ब्यूटी विरासत में मिली है। और हाँ कुछ ज़्यादा जानकारी करने पे हमें ये पता चला और या हमें ये पोर्ट्रेट मिला है कि जो प्रिंस की कॉन्क्यूबाइन थी वो काफ़ी ज़्यादा फेमस थी अपनी ब्यूटी के लिए चिनगांव में उस टाइम। एंड हमें एक पोर्ट्रेट दिखाया जाता है जहाँ पर दो बेबी थे, एक mother and I mean prince and उसकी कॉन्क्यूबाइन थी जो कि शिनवा की पूरी फैमिली थी। यानगु कहता है कि लियान सच में इसकी अपीयरेंस ही नहीं इसकी हिम्मत को वो भी एडमायर करता है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है अगर ये प्रिंसेस नहीं है तो ये नाइन्थ प्रिंसेस के साथ कैसे इन्वॉल्व हो गया। एंड फिर उसके बाद हमें वो जो दूसरा बंदा होता है वो बताता है ये वैसे लॉन्ग स्टोरी है, सभी लोग कहते हैं कि किसी ने नाइन्थ प्रिंसेस शिनवा को ये कहा था कि उसी किस्मत में है एक नोबल लेडी बनना पूरी दुनिया का और उसके उसी किस्मत में है चमकना, लेकिन उसके लिए सिर्फ उसे ऐसे जो उसकी डेस्टिनी से जुड़ा हो। एंड वो वो एक ही पर्सन था शिनहुआ। शिनहुआ जो पर्सन था उसका उसकी डेस्टिनी में लिखा हुआ था। एंड ये बात सुनते ही हमारा जो यानगुई होता है वो कहता है डेस्टिनी।
और यहीं पे चैप्टर खत्म हो जाता है। I hope आप सभी को चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा।
I know guys आज का चैप्टर काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट था but I am sorry guys, मुझे थोड़ा टाइम मैनेज करने में प्रॉब्लम हो रहा है, उधर तबीयत ख़राब हो गई थी एंड अभी टाइम मैनेज नहीं हो रहा है। बट आई प्रॉमिस कल जो है काफ़ी सारे मांगा एंड मोनवा को एक्सप्लेन कर दूंगी और थोड़ा सा चैप्टर लंबा ही रखूँगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata and bye bye, see you soon guys.